Hello everyone, welcome to GATE Academy 3.0, welcome to Unacademy. आज मैं आप लोगों के साथ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में बात करने वाला हूं कि कम से कम समय में अगर आप कंट्रोल सिस्टम को रेडी करना चाहते हो तो कौन-कौन से टॉपिक पर आपको फोकस करना चाहिए, किन टॉपिक को आप इग्नोर कर सकते हो और स्पेसिफिक कंट्रोल सिस्टम में कम समय में कैसे मार्क्स लाए जा सकते हैं, उस बारे में बात करूंगा। टॉपिक्स बता देता हूं मैं आप लोगों को, जिससे आप लोगों को आइडिया रहे कि यस सर ऐसे करके हम प्रिपरेशन कर सकते हैं, ऐसे करके हम गुड परफॉर्म कर सकते हैं। तो ऐसा करके मैं आप लोगों से डिस्कस कर देता हूं। तो इस सेशन को बड़े ध्यान से देखिएगा, आप कम समय में कैसे स्कोर करेंगे उस चीज को आप चेक कीजिएगा, ठीक है। बाकी मेरा प्लेलिस्ट जो है वो यूट्यूब में अवेलेबल है, वहां से आपको कुछ कंसेप्ट पढ़ना है, ऑलरेडी वीडियोस अवेलेबल है, वहां से आप पढ़ सकते हो। तो मैं आज अपने टॉपिक के बारे में बात करने वाला हूँ और अगर आपको फॉलो करना है तो आप फिर वेराइटी ऑफ कोर्सेज आपके लिए अवेलेबल है, उसमें किसी में भी फॉलो कर सकते हो आप। अब देखिए आपके पास ये कंट्रोल सिस्टम है। नॉर्मली मैं ये पूरा का पूरा जो है वीडियो लेक्चर इन्फॉर्मेशन बना हुआ है, इसमें अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये जो है ये मैं अपने स्टूडेंट लोगों को जब देता हूँ तो ये जो है आपके पास ये, ये अगर ध्यान से देखोगे तो ये पेन ड्राइव वाले स्टूडेंट्स के लिए, जी ड्राइव वाले के लिए, वीओडी टैबलेट, उनके लिए पूरा का पूरा ये बना रहता है। मेरी जो बुकलेट है वो बनी रहती है। तो जस्ट मैं आप लोगों को शेयर कर रहा हूँ, इलेक्ट्रॉनिक्स हो चाहे इलेक्ट्रिकल हो चाहे ट्रिपल ई हो चाहे इंस्ट्रूमेंटेशन ब्रांच हो, सभी को कवर करता हूँ। तो मैं आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक भी बताते जाता हूँ, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले जब आप स्टार्ट करते हो तो मैं आ, पूरा वर्कबुक ऐसा जो प्रोवाइड करता हूँ, इसमें वीडियो लेक्चर इन्फॉर्मेशन रहता है। आ, ये, ये है वीडियो लेक्चर इन्फॉर्मेशन, इसमें सिलेबस बताता हूँ मैं पहले, फिर how to study control system, ये सब बताते रहता हूँ। तो क्योंकि कोई भी कोर्स लेता है तो उसको पूरा पता होना चाहिए, इसलिए जस्ट बेसिक से स्टार्ट करता हूँ। अब क्या आपके पास चैप्टर नंबर वन की बात करें कि बेसिक्स ऑफ कंट्रोल सिस्टम जब आप चालू करते हो तो आपको कुछ कुछ बातें पता होना चाहिए। तो यकीन मानिए आप जब भी चालू करते हो तो आपको किन पैरामीटर से चालू करना चाहिए बता देता हूँ। आपको ना concept of open and close system का बेसिक आइडिया होना चाहिए, बहुत ज्यादा टाइम इसमें ना दे। रिप्रेजेंटेशन ऑफ क्लोज सिस्टम बस पता हो, बहुत ही कम समय में देख सकते हो, इसको कम कम समय में बता दिया जा सकता है कि एक पॉजिटिव एक नेगेटिव फीडबैक सिस्टम क्या होता है। इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि concept of open loop transfer function आपको पता रहना चाहिए। The open loop transfer function is very very important कि ओएलटीएफ का कंसेप्ट क्या है। कोई अगर आपको डीसी गेन आप ओएलटीएफ पूछता है तो ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन पता होना चाहिए कि what do you mean by the open loop transfer function, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं तो सेंसिटिविटी पे बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, तो सेंसिटिविटी मैथमेटिकल एक ऑपरेटर है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो पहले चैप्टर में सेंसिटिविटी सिर्फ मैथमेटिकल फंक्शन पे बेस्ड होता है, बेसिक आपको आइडिया होना चाहिए सेंसिटिविटी का, तो सेंसिटिविटी पता होना चाहिए, ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन पता होना चाहिए। अब जैसे ये कुछ भी लिखा हुआ है, ये सब सिग्नल सिस्टम की बेसिक चीजें कि Laplace transform, pole zero, significance of poles, stability of negative and positive feedback system, मैं पूरा डिटेलिंग करता हूं। मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक बता रहा हूं तो आपको पता होना चाहिए कंसेप्ट ऑफ डोमिनेंट पोल। भाई साहब डोमिनेंट पोल का कंसेप्ट पता होना चाहिए, आईटी के प्रोफेसर को पसंद है कि डोमिनेंट पोल का कंसेप्ट को आप कितना अच्छे से जानते हो, क्या होता है डोमिनेंट पोल। तो अगर मैं बोलूं कि आपको क्या-क्या चीजें गुड वे में पता होना चाहिए, इतनी चीजें तो तीन टॉपिक के पहले चैप्टर में जो मैं इंपॉर्टेंस देता हूं कि ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शंस आपको पता हो यार, बिल्कुल इसके बिना तो कुछ हो नहीं पाएगा। सेकंड चीज है कि सेंसिटिविटी का गुड आइडिया, उस पर बेस्ड क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हो। फिर कंसेप्ट ऑफ डोमिनेंट पोल है आपके पास। फिर देखो मैं यहाँ पे ना कवर करता हूँ कि इंपल्स एंड स्टेप रिस्पॉन्स क्या होता है, सिग्नल सिस्टम है, initial and final value theorem, ये भी सिग्नल सिस्टम का पार्ट है। तो मैं पहले चैप्टर में कंट्रोल सिस्टम पढ़ाते समय पूरी चीजों को कवर करता हूं, चाहे फिर पोल्स का सिग्निफिकेंस हो, पोल जीरो, ये डिटेलिंग एक्चुअली ये पूरा का पूरा जो वीडियो है आप देखोगे सबके टाइम लिखे हुए कितना कितना टाइम का, जिससे कि कोई कभी भी जंप मार के किसी भी वीडियो में जा सकता है, कौन से क्वेश्चंस रहते हैं, वैरायटी ऑफ बुकलेट के क्वेश्चन सॉल्व कराता हूं ये। लेकिन इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करूं तो कंसेप्ट ऑफ डोमिनेंट पोल है, सेंसिटिविटी और ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन है। इन तीन टॉपिक के साथ आपको कंट्रोल सिस्टम स्टार्ट करना चाहिए। और ये सब इसलिए पता होना चाहिए कि भाई इंपल्स रिस्पॉन्स क्या होता है, स्टेप रिस्पॉन्स क्या होता है। अगर मैं बोलूं कि सिर्फ कंसेप्ट पता होने से चल जाएगा तो मैं फिर चौथी चीज बोलूंगा कि यार इंपल्स रिस्पॉन्स और स्टेप रिस्पॉन्स एटलीस्ट पता तो है कि किसको बोलते हैं। ये सिग्नल सिस्टम में भी होता है, नेटवर्क में भी होता है, कंट्रोल सिस्टम में भी होता है, बड़ा बेसिक चीज है। तो इतनी चीजों के साथ आप पहले चैप्टर से विदाई ले सकते हो, ठीक है। याद रखिएगा आपके पास ये, ये मेंशन कर दिया हम ये, और ये बहुत कम समय का है। अगर ध्यान से देखोगे ये 23 मिनट में मैं एक्सप्लेन कर दिया था, डोमिनेंट पोल 32 मिनट में एक्सप्लेन कर दिया, सेंसिटिविटी 20 मिनट में एक्सप्लेन कर दिया और ये 14 मिनट में एक्सप्लेन कर दिया। तो टाइम टेकिंग नहीं है ये। ओके, तो ये पहला चैप्टर के बारे में बातें थी। फिर मैं क्वेश्चन क्वेश्चन बहुत सारे करवाते रहता हूँ। सेकंड चैप्टर है block diagram and signal flow graph. जब आप अब एग्जाम के अकॉर्डिंग बात कर रहे हो, अभी तो आपको एग्जाम देना है, तो मैं बोल रहा हूं कि ब्लॉक डायग्राम के ना आप सिर्फ रिडक्शन रूल पढ़ लो कि होते क्या है, और पता है एक आधी एग्जाम्पल सॉल्व कर लो, बस बेसिक सा। सिर्फ आपको टेकअप पॉइंट पता होना चाहिए कि यार ब्लॉक के पहले शिफ्ट करने में और बाद में शिफ्ट करने में क्या होता है, एडर के पहले शिफ्ट करने और बाद में शिफ्ट करने में क्या होता है। सर इससे ज्यादा की जरूरत क्यों नहीं है? भाई साहब इसलिए जरूरत नहीं है बिकॉज आपके पास इस चैप्टर में ना, इस चैप्टर में आपके पास है सिग्नल फ्लो ग्राफ। बट मैं चाहता हूं कि थोड़ा ब्लॉक डायग्राम तो पता हो यार, 2 घंटे का 1 घंटे का ब्लॉक डायग्राम से ज्यादा की जरूरत नहीं है, ओनली 1 आवर्स में हो सकता है। जैसे मैं देखो 33 मिनट में बता दिया कि ब्लॉक डायग्राम रिडक्शन रूल क्या होते हैं और एक एग्जांपल बता दिया 8 मिनट में। मतलब मेरे को लगता है कि अगर कोई देखे आपके पास तो ये सिर्फ 3 वीडियो से देख सकता है कि 33, 8 और 7 मिनट से। तो मैं बोल रहा हूं कि सिर्फ ब्लॉक डायग्राम रिडक्शन रूल के बारे में आपको आइडिया हो, सिर्फ ब्लॉक डायग्राम रिडक्शन रूल के बारे में आपको आइडिया हो, ये लेक्चर जो 1 है। और फिर आपके पास बोल रहा हूं कि block diagram reduction rules basic आपको क्वेश्चन एक आधी बस सॉल्व कर लो, इससे ज्यादा की नीड नहीं है। बिकॉज, बिकॉज आपको पढ़ना है भाई साहब सिग्नल फ्लो ग्राफ और मेसांस गेन्स फॉर्मूला पढ़ना है, और इससे इजी चीज कुछ नहीं होता है कंट्रोल सिस्टम में। मतलब आप अपना पूरा जो टाइम है वो सिग्नल फ्लो ग्राफ में देने वाले हो। हाँ बिल्कुल, और 2 3 4 एग्जाम्पल कर लो यार, एक एग्जाम्पल नहीं, 2 3 4 एग्जाम्पल कर लो और तुरंत हो जाएंगे यार। कितने देर का, 24 मिनट का सिग्नल फ्लो ग्राफ है बस, और 4 एग्जाम्पल 10 मिनट, 9 मिनट, 16 मिनट। ये तो मैं जस्ट ऐसा बता रहा हूं, कोई भी 3-4 एग्जाम्पल ले लो, मैं यूट्यूब से देख लो मेरा।
आपको सिग्नल फ्लो ग्राफ इसलिए पता होना चाहिए कि किसी भी ब्लॉक डायग्राम को आप सिग्नल फ्लो ग्राफ में कन्वर्ट कर सकते हो। तो सर अगर मैं ब्लॉक डायग्राम ही छोड़ दूं तो मैं अगर बोलूंगा कि 99% आपको कुछ नहीं होगा। सर मैं ब्लॉक डायग्राम पढ़ना ही नहीं चाहता हूं, सर मैं नहीं चाहता हूं कि मैं रिडक्शन रूल पढ़ूं, सर अभी मैं, मेरे पास टाइम वाइम नहीं है, छोड़ दो। फिर, फिर आपको किसी भी ब्लॉक डायग्राम का सिग्नल फ्लो ग्राफ बनाते आना चाहिए, और ये इससे आसान चीज कुछ नहीं है। सर अगर मैं ब्लॉक डायग्राम का सिग्नल फ्लो ग्राफ नहीं बना पाया तो मेरे यूट्यूब में जाओ यार, बना लोगे, पता है, आधा घंटा तो निकालो सिर्फ सिग्नल फ्लो ग्राफ से ब्लॉक डाय-, ब्लॉक डायग्राम से सिग्नल फ्लो ग्राफ, हाँ हो जाएगा काम। इसके बाद मैं मानता हूं कि जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है लिमिटेशन है, क्योंकि ये कम लोगों को अच्छे से आता है, तो लिमिटेशन आना चाहिए, क्योंकि एक अच्छा क्वेश्चन सिर्फ लिमिटेशन पे बन सकता है, मेसांस गेन्स फॉर्मूले के हो जाएगा। मतलब आप इंट्रोडक्शन पढ़ लो, कुछ क्वेश्चन में अप्लाई कर लो, और लिमिटेशन। तो अगर इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करूं तो सिग्नल फ्लो ग्राफ सभी लोग पढ़ के जाते, आप ज्यादा समय इसमें स्पेंड ना करें, थोड़ा सा नॉन टचिंग टचिंग लूप्स के बारे में आइडिया रखें, मिस्टेक ना करें बस आप मेसांस गेन फॉर्मूला। लेकिन इसकी लिमिटेशन को जानना बड़ा इंपॉर्टेंट है कि इसकी लिमिटेशन जान जाओ यार कि क्या लिमिटेशन होती है इसकी, कहां पे अप्लाई नहीं होता है। अलग बात है कि ये तो जान नहीं पाओगे कि क्यों अप्लाई नहीं होता है, तो उसके लिए जरूरत भी नहीं है कि क्यों अप्लाई नहीं होता है, क्योंकि एग्जाम में कोई ये थोड़ी पूछेगा क्यों अप्लाई नहीं होता है। तो आपको जानना है कि लिमिटेशन ऑफ मेसांस गेन फॉर्मूला क्या होता है। बस सर, मतलब अगर मैं चैप्टर नंबर 2 में, चैप्टर नंबर 2 में मैं ब्लॉक डायग्राम लेफ्ट कर दूं, सच बोल रहा हूं सर, रिडक्शन रूल कर दो भाई, मैं तो बोल रहा हूं 99%। सर 1% क्यों बोले? अब कोई ब्लॉक डायग्राम में पूछ ले कि भैया इस ब्लॉक डायग्राम का इक्विवेलेंट क्या होता है, ऐसे gate वाले तो कभी कुछ पूछते नहीं है, एक अच्छा क्वेश्चन पूछते हैं। तो अगर पूछ ले कि इसके सामने क्या लगा हुआ है, इस ब्लॉक डायग्राम का इक्विवेलेंट क्या है, तो फिर इसका भी सिग्नल फ्लो ग्राफ बनाना पड़ेगा और जो ऑप्शन है उसके भी बनाना पड़ेगा। लेकिन ऐसा कोई क्वेश्चन पूछता है? नहीं पूछता है। इसलिए 99% आपको अगर लेफ्ट करना है, कोई रूल पढ़ के नहीं जाना है, उसे सिग्नल फ्लो ग्राफ में आपको मेसांस गेन फॉर्मूले को समझना और उसके लिमिटेशन को समझना है, तो आपका काम खत्म। सर दो चैप्टर तो खत्म हो गया अपने, हाँ दो चैप्टर खत्म हो गया। स्टोरी चालू होती है कंट्रोल सिस्टम की, नॉर्मली टाइम रिस्पॉन्स एनालिसिस से स्टार्ट होती है, यहां से स्टार्ट होती है, टाइम रिस्पॉन्स से यहां से स्टार्ट होती है। यहां से आपको थोड़ा सा फोकस करना पड़ता है, इसलिए फोकस करना पड़ता है, इसलिए फोकस करना पड़ता है कि थोड़ा स्मार्टली आपको हैंडल करना पड़ेगा। मैं क्या करता हूं, एक फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम को इसलिए बताता हूं क्योंकि अगर आपको फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम का गुड आइडिया है, फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम मेरे को लगता है कि किसी स्टूडेंट को आना चाहिए टाइम रिस्पॉन्स का। क्यों? क्योंकि जब आप सेकंड ऑर्डर सिस्टम पढ़ोगे तो आपको कंपेयर करते आना चाहिए कि फर्स्ट और सेकंड ऑर्डर सिस्टम के पैरामीटर्स क्या थे। पता है unit impulse response of second order system का पार्ट 1, पार्ट 2 और पार्ट 3 है, क्योंकि वैरायटी ऑफ डैम्पिंग है। आपको पता होना चाहिए यूनिट इंपल्स रिस्पॉन्स का डिटेलिंग क्या, कि यूनिट इंपल्स रिस्पॉन्स के बारे में जब हम बात करते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि अनडैम्प्ड का फिगर क्या होता है, डैम्प्ड मतलब under damped, undamped, over damped, critical damped. इसका मतलब है सर मेरे को जीटा के बारे में गुड आइडिया होना चाहिए। आप ये बोल रहे हो ना, जीटा का बेस्ट आइडिया होना चाहिए, बिल्कुल जीटा का बेस्ट आइडिया होना चाहिए। मतलब सेकंड चैप्टर का Zeta describe the performance of second order system, ठीक है। फर्स्ट ऑर्डर का जीटा नहीं होता है, आपको ये नहीं पूछने वाला क्यों नहीं होता है, उसके लिए फिर आपको ऐसे पढ़ना पड़ेगा कि सेकंड फर्स्ट ऑर्डर का जीटा क्यों नहीं होता है, ये जो डैम्पिंग रेशियो होता है सर फर्स्ट ऑर्डर में क्यों नहीं होता है। तो ठीक है, अभी आप एग्जाम के लिए पढ़ रहे हो, ठीक है। अभी मेरा डिटेलिंग करने जाओगे तो मैं 200 घंटा का, अभी आपके पास टाइम नहीं है कि मैं इसे 200 घंटा पढ़ लो अभी आप, ठीक है, इग्नोर करते हैं इस बात को। आपको जीटा के बारे में पता होना चाहिए, मस्त जीटा पे फोकस करो, जीटा क्या कर सकता है, अंडर डैम का रिस्पॉन्स कैसे होता है, ओवर डैम का कैसे होता है, इंपल्स रिस्पॉन्स में डिफरेंट जीटा के रिस्पॉन्सेस के जो फिगर होते हैं वो क्या होते हैं, या फिर स्टेप रिस्पॉन्स में जीटा बेस। तो अगर मैं बोलूं कि सर जीटा जो है वो स्टेप रिस्पॉन्स के रिस्पेक्ट में आप जीटा पे बेस बात करोगे और इंपल्स रिस्पॉन्स पे बेस बातें करोगे और आप पता कर लोगे कि चार रिस्पॉन्स ये under damped, over damped, critical damped, undamped, step response में भी ये चार, इसके बारे में गुड आइडिया होना चाहिए। चीजें इसके अराउंड में घूमते रहेगी, यकीन मानिए चीजें इसके अराउंड में घूमते रहेगी। कुछ बेसिक सा क्वेश्चन भी पूछ लेंगे ये, इसलिए ये आना चाहिए आपके पास कि सीरीज आरएलसी सर्किट या पैरेलल आरएलसी सर्किट कुछ भी याद नहीं करना है। मैं किसी से पूछूं कि जीटा कितना होता है सीरीज आरएलसी का, तो कोई सोचेगा क्या बोलूं क्या बोलूं, और याद कर भी लोगे तो कल थोड़ी याद रहेगा। तो आपको ये रहना चाहिए कि सर सीरीज आरएलसी और पैरेलल आरएलसी एक बार आप लिखो कॉपी में, रफ कॉपी में, और आप कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशंस बस लिख लो और कंपेयर कर दो, सब आ जाएगा। याद कभी मत करो यार, आप कहां याद करते रहोगे। तो सीरीज आरएलसी सर्किट में जीटा कितना होता है और पैरेलल आरएलसी सर्किट में जीटा कितना होता है, इसमें काम हो जाएगा आपका। ये जस्ट मैं बता रहा था आपके पास कि ये चैलेंजिंग क्वेश्चन, इसको आप छोड़ सकते हो कि थर्ड ऑर्डर सिस्टम में कोई भी आपसे नहीं पूछेगा। तो जैसे थर्ड ऑर्डर सिस्टम है मैं डील करता हूं, मैं फ्यूचर की बातें करता हूं कि third order system challenging question है, फ्यूचर की बात है, तो फ्यूचर पे छोड़ देते हो आप, इस बात को इग्नोर कर सकते हो, तो आप इग्नोर कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि आपके पास अभी एग्जाम ही है। अब क्या होता है, मैं time domain first order system इसलिए पढ़ाता हूं कि मेरे को फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम के पैरामीटर्स पता होना चाहिए और फिर सेकंड ऑर्डर सिस्टम के पैरामीटर्स पता होना चाहिए। तो मैं बोलता हूं कि पहला क्या क्या चीज है, पहला तो इंट्रोडक्शन पता हो यार, फर्स्ट ऑर्डर क्या होता है, सेकंड ऑर्डर क्या होता है, जो छोटी छोटी बातें। उसके बाद ना जीटा बेस्ड बातें चालू हो बहुत, under damped, over damped, critical damped, undamped, फिर स्टेप रिस्पॉन्स में भी यही सब बातें। तो जीटा पे पूरा फोकस कर डालो, मतलब पूरा चैप्टर डेडिकेटेड टू जीटा करना चाहते हो तो पूरा का पूरा चैप्टर डेडिकेटेड टू जीटा कर सकते हो, पूरी चीजें जीटा के अराउंड में घुमाना चालू कर दो, ठीक है। अब क्या होता है, जब आप ये पढ़ते हो तो टाइम डोमेन पैरामीटर्स आप पढ़ते हो, तो मैं टाइम डोमेन पैरामीटर्स इस बात पे बेस करता हूं क्या टाइम डोमेन पैरामीटर्स ना, मैं चाहता हूं फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम का भी पढ़ो और सेकंड ऑर्डर सिस्टम का भी पढ़ो, मतलब आपको पता होना चाहिए क्योंकि ये काम आता है। सर अगर मैं फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम का टाइम डोमेन पैरामीटर छोड़ दूं तो हाँ छोड़ सकते हो, मतलब फिर आप ये आपको कौन सा गजब का कंसेप्ट क्रिएट करना है, आप सिर्फ टाइम, टाइम डोमेन पैरामीटर सिर्फ सेकंड ऑर्डर सिस्टम का पढ़ लो। फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम का इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम का जो भी रिस्पॉन्स होता है वो सेकंड ऑर्डर सिस्टम के ओवरडैम्प के बराबर होता है, तो आप कंपेयर कर पाते हो। तो आपको छोड़ना है फर्स्ट ऑर्डर, हाँ सर मैं छोड़ना चाहता हूँ, छोड़ दो यार, कोई इतना आपके लिए कोई हवा नहीं होगा। सेकंड ऑर्डर सिस्टम के बारे में लोग पूछना चाहते हैं, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू की बात करता हूँ।
तो ये सेकंड ऑर्डर सिस्टम है और कुछ क्वेश्चन लगा लो कि क्वेश्चंस क्या क्या होते हैं सेकंड ऑर्डर सिस्टम में, टाइम डोमेन पैरामीटर के क्वेश्चंस क्या क्या होते हैं, ये क्वेश्चन लगा लो आप, ठीक। बहुत बड़ा चैप्टर है ये सर, हाँ बहुत बड़ा चैप्टर है। अब थर्ड चीज क्या है, steady state error. Steady state error में ना कुछ कंट्रोवर्सी चीजें हैं, लेकिन थ-, अरे यार ये कहाँ चला गया, ये करूं, ये हाँ आ गया ना, हाँ जल्दबाजी में हो गया था। हाँ मैं बोल रहा था कि steady state error for unity feedback system, हाँ इस पे फोकस करो, यूनिटी फीडबैक सिस्टम का स्टडी स्टेट एरर पता कर लो। पता 99% steady state error for unity feedback system exam का पार्ट होता है। सर मेरे को नॉन यूनिटी फीडबैक सिस्टम का भी केयर करना है, तो भाई फिर ये फिर डिफरेंट होता है, इसके लिए फिर आपको थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा और मेरे यूट्यूब को फॉलो करना पड़ेगा, मेरे को फॉलो करना पड़ेगा नॉन यूनिटी फीडबैक। लेकिन ये इसकी 1% से ज्यादा के चांसेस नहीं है, मतलब पढ़ने के बाद भी 99% unity feedback system steady state error. इसका मतलब चैप्टर नंबर 3 तो बहुत बड़ा है, हाँ 38 लेक्चर पढ़ाता हूं तो सोच सकते हो बहुत सारा पढ़ाता हूं, लेकिन मैं फिर भी कंक्लूड कर दूं कि टाइम रिस्पॉन्स में आप जीटा पे पूरा फोकस कर दो, पूरा दुनिया जीटा पे घुमाओ, 2-3 घंटा जीटा पे घुमाओ, impulse response, step response, zeta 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 zeta. उसके बाद टाइम डोमेन पैरामीटर देखो क्या क्या टाइम डोमेन पैरामीटर होते हैं, और फर्स्ट ऑर्डर को इग्नोर करना है इग्नोर करो, वैसे भी लोग फर्स्ट ऑर्डर को इग्नोर ही कर देते हैं, सेकंड ऑर्डर से पढ़ाना चालू करते हैं, सेकंड ऑर्डर पूछना भी पसंद करते हैं आईआईटी के प्रोफेसर, वो पढ़ लो। और third steady state error, sir ये कंट्रोवर्सी टॉपिक को छोड़ दूं क्या मैं, नॉन यूनिटी फीडबैक को छोड़ दो यार, एक परसेंट की पॉसिबिलिटी है और वो वैसे भी कंट्रोवर्सी टॉपिक है। अभी आपको तो अपने टाइम का वैल्यू करना है ना, तो अभी कहाँ कंट्रोवर्शियल टॉपिक में फंसते रहोगे आप। नहीं सर लेकिन मैं पढ़ लेता हूं, तो फिर यूट्यूब फॉलो करके पढ़ भी सकते हो, तो ऐसा नहीं कि नहीं पढ़ सकते हो, मैं से पढ़ोगे समझ भी आ जाएगा। लेकिन फिर भी अगर आप ऐसे पूछोगे तो 99% for the unity feedback system. Okay, तो 3-4 टॉपिक है और सब पे एक एक दो दो क्वेश्चन लगाने का है, बस खटाखट खटाखट लगा के आगे बढ़ जाए। तो टाइम रिस्पॉन्स एक बड़ा चैप्टर होता है, तो इसलिए मैं बोला कि इन तरीके, इस तरीके से पढ़ा जाता है। अब अगर बोल रहा हूं कि ये तो मिस्टर राउत की बात आ गई है, तो हमारे गॉड है, मैं कंट्रोल सिस्टम में जो गॉड है वो मिस्टर राउत को ही मानता हूं। ये मिस्टर राउत जो है आपके पास, मिस्टर राउत, ये mister Routh god of control system, ये मेरी डेफिनेशन है यार, किसी को खराब लगेगा तो मैं कुछ नहीं कर सकता हूं, लेकिन ये मेरी डेफिनेशन है, ये मेरी रिस्पेक्ट है उनके लिए। बहुत ही बेहतरीन बातें की है, बहुत आसान भी बातें की है, लेकिन बहुत ही बेहतरीन बात की है। देखो मैं इसलिए जब पढ़ाता हूं तो मैं क्या करता हूं बताऊं, इंट्रोडक्शन बताया क्या होता है, इंट्रोडक्शन बताया क्या होता है, और फिर मैं एग्जाम्पल चालू कर देता हूँ। देखो यार example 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 special cases. तो आपको करना क्या बताए, एक टेबल होता है मिस्टर राउत का, आप मत जाओ थ्योरेटिकल पॉइंट में, number of sign change equal to number of sign changes in first column equal to number of right hand pole, सिर्फ बेसिक से कंसेप्ट है। बस स्पेशल केसेस पढ़ लो यार कि अगर फर्स्ट कॉलम में अगर पहला टर्म जीरो आ जाए तब क्या होता है। और इसमें सबसे जो केयर करने वाली बात है वो आरओजेड की बात है। मतलब अगर बोलोगे तो आप रो ऑफ जीरो पे अगर आप फोकस कर लिए, क्योंकि राउट टेबल का तो राउट टेबल बनाना, उसको कैलकुलेट करना इतनी बिग बातें नहीं है, तो आपका पूरा फोकस आरओजेड पे होना चाहिए। रो ऑफ जीरो, आरओसी नहीं बोला यार, है आरओसी नहीं बोला, रीजन ऑफ कन्वर्जेंस नहीं बोल रहा हूं, है ना, ROZ, row of zeros. Row of zeros में अगर फर्स्ट कॉलम में एक जीरो और पूरे जीरो नहीं है तो स्पेशल केस बन जाता है, ये स्पेशल केस। तो आरओजेड पे फोकस कर लो बस आप। फिर बहुत मैं इधर के इंपॉर्टेंट कंसेप्ट वगैरह में गया हूं, डिटेलिंग गया हूं कि थोड़ा सा अगर और डिटेलिंग में जाया जाए तो उस बात को आप छोड़ सकते हो। बहुत ही ज्यादा इनडेप्थ डिटेलिंग वाला पार्ट में मैं जाता हूं, लेकिन वही है, इसकी परसेंटेज पॉसिबिलिटी जो होती है वो टू से थ्री परसेंट से ज्यादा नहीं होती है। बहुत इनडेप्थ लगभग सत्तानवे परसेंट तक चीजें आसान होती है। सत्तानवे परसेंट में आरओजेड आ जाता है और वो पहला वाला जीरो आता है जिसको एप्सिलॉन से रिप्लेस करते हैं। और बेसिक राउट टेबल को सॉल्व करना, कितने पोल राइट में है, कितने पोल लेफ्ट में है, कितने पोल इमेजिनरी पे है, फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन क्या है, के की वैल्यू कितनी होगी for the marginal stability, basic basic बातें। और यही सत्तानवे परसेंट कवरेज है पिछले बीस पच्चीस साल से। वो दो तीन परसेंट तो स्पेशल होगा यार, इसको आप इग्नोर कर सकते हो। ये दो तीन परसेंट थोड़ी मैं इनडेप्थ स्पेशल बातें करता हूं तो इग्नोर कर सकते हो इस बात को आप। ये तो ये तो बड़े आराम से हो जाएगा सर, ये तो सर आधे दिन में हो जाएगा। आधे दिन में नहीं भाई, चार घंटे बस, अच्छे चार घंटे स्पेंड करो, खत्म। अच्छे से पहली बार पढ़ रहे हो तो। सबसे कंसेप्चुअल टॉपिक माना जाता है कि रूट लोकस है करके, सबसे कंसेप्चुअल टॉपिक माना जाता है कि सर रूट लोकस सबसे कंसेप्चुअल टॉपिक है। हाँ, इसको तो इसको आपको अच्छा अगर आता पहले से तो बहुत ही गुड बात है। इसको ना स्केच करने का अपना एक स्टाइल जो होता है, और हमको कौन सा ग्राफ पेपर में स्केच करना है, तो introduction of root locus is very very important कि रूट लोकस के जो रूल्स है, मैं मेरे पढ़ाने का अपना स्टाइल है, मैं इंट्रोडक्शन में बहुत टाइम लेता हूं कि रूट लोकस का इंट्रोडक्शन क्या है। तो आपको अगर सच में रूट लोकस जानना है तो आपको चालीस बयालीस मतलब मिनट से ज्यादा लग सकता है, एक घंटे से ज्यादा टाइम लग सकता है। यूट्यूब में अगर आप देख रहे हो तो ज्यादा टाइम लग सकता है आपको, ठीक है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है क्या ये, हाँ इंट्रोडक्शन पे बस फोकस करो। फिर जो रूल्स है ना, क्या क्या रूल्स होते हैं, क्या क्या स्केच करने के लिए वैरायटी ऑफ जो रूल्स होते हैं, बस उन रूल्स के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो आपका जो सबसे एफर्ट वाला जो पार्ट है वो रूट लोकस है। उसमें भी अगर आप ना अपना अगर जबरदस्त एफर्ट अगर सिर्फ इंट्रोडक्शन में लगा दोगे, जो कि बहुत कम लोगों को अच्छे से आता है, बस इंट्रोडक्शन पता होना चाहिए, what do you mean by the root locus, what do you mean by root locus, इससे इंपॉर्टेंट चीज कुछ नहीं है रूट लोकस में। अगर आप इसकी फीलिंग को लेके बाहर आ गए, रूट लोकस की, रूट लोकस की फीलिंग को बाहर लेके आ गए, इससे बेस्ट चीज कुछ नहीं होता। बस ये देख लेना इंट्रोडक्शन ऑफ रूट लोकस। फिर डिफरेंट रूल्स है, वैरायटी ऑफ रूल्स है, जिन रूल्स को मैं कवर करता हूं। अगर आप में से पढ़ते हो तो रूट लोकस में जीरो प्रॉब्लम होगी आपको। तो रूट लोकस अगर आप स्टडी कर रहे हो, मेरे से पढ़ ही रहे हो, तो फिर जीरो प्रॉब्लम्स होगी, बोल ही चुका हूं मैं। तो डिफरेंट आपके पास रूल्स होते हैं, रूल्स फॉर स्केचिंग। फिर मैं क्वेश्चन भी लेता हूँ, हर एक रूल्स पे बेस्ड क्वेश्चन बातें करता हूँ। कुछ रूल्स बड़े इंटरेस्टिंग, कुछ रूल्स बड़े इंटरेस्टिंग है आपके पास, चाहे मैग्नीट्यूड कंडीशन हो चाहे फिर, अ, एंगल की कंडीशन हो। तो ये आपके पास पूरे के पूरे रूल्स है। तो पूरा जो आधा चीज बेस्ड है वो तो रूट लोकस के पूरे के पूरे आपके पास ब्रेक, ब्रेक अवे पॉइंट्स क्या होता है, ब्रेक इन पॉइंट्स क्या होता है, चीजें कहाँ कहाँ घूमते रहती है आपके पास। अगर मैं ध्यान से बोलूं तो रूट लोकस में अगर आप कभी पढ़े होंगे ना, रूट लोकस में कभी भी अगर आप स्टडी किए होंगे, रूट लोकस भी बहुत बड़ा टॉपिक में लेता हूँ, ठीक है, ये रूट लोकस बहुत बड़ा टॉपिक लेता हूं मैं। तो आपको ना जब आप रूल्स पढ़ते हो ना तो आपको ना गुड वे में ब्रेक अवे पॉइंट्स और ब्रेक इन पॉइंट्स के बारे में पता होना चाहिए। इस पे क्वेश्चन फ्रेम होते रहते हैं, break away, break in point, इस पे क्वेश्चन फ्रेम होते रहते हैं। मैग्नीट्यूड कंडीशन पे क्वेश्चन फ्रेम होते हैं, G H of J omega, इस मैग्नीट्यूड कंडीशन से आप के की वैल्यू निकाल सकते हैं ये। और अगर आपको कोई कॉम्प्लेक्स पॉइंट की वैलिडिटी चेक करना है, ये सिग्मा प्लस जे ओमेगा, इसको G H of J omega आपके पास लिख दिए, G H of sigma plus J omega. ये एंगल जो कंडीशन होती है आपके पास, ये 180 डिग्री, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है किसी कॉम्प्लेक्स पॉइंट की वैलिडिटी चेक करना। तो किसी कॉम्प्लेक्स पॉइंट की वैलिडिटी चेक करना जो कि एग्जाम का पार्ट बनता है, एंगल आना चाहिए, फिर बेहतरीन एंगल आना चाहिए। कॉम्प्लेक्स पॉइंट की वैलिडिटी चेक करना और उसकी हेल्प से भी के की वैल्यू निकालना और break away point, break in point, इसके बारे में बात करना। तो जब आप रूल्स पढ़ते हो, अब root locus is always symmetrical about the real axis, is very normal thing, है ना। किसी टेस्ट पॉइंट की वैलिडिटी चेक करना तो उसके राइट साइड में ऑड नंबर होना चाहिए, पोल्स एंड जीरोस का एडिशन, ये भी बड़ा सिंपल चीज है। इस पे क्वेश्चन आते हैं, लेकिन ब्रेक अवे ब्रेक इन पे क्वेश्चन पूछना पसंद करते हैं, कॉम्प्लेक्स पॉइंट की वैलिडिटी पे क्वेश्चन पूछना पसंद करते हैं, इवन के की वैल्यू फाइंड आउट करना पसंद करते हैं। उसके बाद एंगल ऑफ डिपार्चर और अराइवल है, जिसको आप यूट्यूब में देखोगे, वैसे तो सभी यूट्यूब में देख सकते हो आप, तो बड़ा अच्छा लगेगा। एंगल ऑफ डिपार्चर और अराइवल को आप छोड़ के मत जाना और एक या दो क्वेश्चन सॉल्व कर लेना। अब ना क्या होता है पता है इसमें, इसमें जो खतरनाक जो चीज है, जो कंसेप्चुअल चीज है, वो है आपके पास कंप्लीमेंट्री रूट लोकस। ये कंप्लीमेंट्री रूट लोकस बहुत ही स्पेशल चीज है, इसके लिए बहुत गुड कंसेप्ट होना चाहिए आपका। और पता है अगर आप बहुत ही कंसेप्चुअल स्टूडेंट्स हो और आपको लगता है कि सर हम तो रूट लोकस और कंप्लीमेंट्री रूट लोकस में भी डिफरेंस क्रिएट कर लेते, तो ये स्टूडेंट टू स्टूडेंट वेरी करता है। एक नॉर्मल जो स्टूडेंट है वो कंप्लीमेंट्री रूट लोकस को अवॉइड भी कर सकता है, एक नॉर्मल स्टूडेंट, क्योंकि कंप्लीमेंट्री रूट लोकस और रूट लोकस में परसेंटेज वाइज अगर मैं बात करूं तो रूट लोकस के अराउंड में जो चीजें घूमती है वो 95% चीजें घूमती है। अब हवाओं का रुख 5% में डोमिनेट हो गया तो हो गया यार, उसमें क्या कर सकते हैं।
तो कंप्लीमेंट्री रूट लोकस अगर आप पढ़ना चाहते हो तो फिर आपको कोई अच्छा कंसेप्ट मिलना चाहिए। आ, मेरे यूट्यूब के जो आ, एक प्लेलिस्ट बनी होगी तो वहां से आप कंप्लीमेंट्री रूट लोकस एक बार देख लीजिएगा। और आपको लगता है कि सर नहीं सर इतना ही देखेंगे, तो आप पांच परसेंट का रिस्क ले सकते हो। तो रिस्क लेने के लिए भी पर्सन टू पर्सन वेरी करता है, ठीक है। आपके पास टाइम की कमी हो रही है, आपको रूट लोकस में ज्यादा टाइम लग गया, आपको लगता है सर मैं 95% के साथ खेलूंगा, तो मैं बोलूंगा हाँ पांच परसेंट का आप रिस्क ले सकते हो। लेकिन आपको लग रहा है कि नहीं नहीं सर कंप्लीमेंट्री रूट लोकस भी मैं तुरंत कर लूंगा, वैसे भी आप जब समझाते हो तो जल्दी समझ आ जाता है, तो फिर आप में से अगर पढ़ रहे हो तो कंप्लीमेंट्री रूट लोकस आप ट्राई कीजिएगा। अगर आप में से नहीं पढ़ रहे हो तो कंप्लीमेंट्री रूट लोकस आप ट्राई मत कीजिएगा अगर कभी नहीं पढ़े हो तो। ये जस्ट मेरा सजेशन है, बस नथिंग एल्स, ठीक है। फिर ये बहुत सारी बातें हैं कि addition of poles and zeros करते रूट लोकस में तो क्या होता है, ये सब बातों की नीड नहीं है आपको, ठीक है, क्योंकि किसी टॉपिक का डिटेल तो बहुत सारा हो सकता है, उसको आप अवॉइड कर सकते हैं। अब यहां से चालू होता है ये पोलार प्लॉट, फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स चालू होता है। अब पोलार प्लॉट बहुत ही आसान सी चीज है, क्या कि आपको पता रहे कि किसी का भी पोलार प्लॉट आप बना सकते हो, चाहे टाइप जीरो सिस्टम हो, चाहे टाइप वन हो, ऑर्डर कुछ भी हो सकता है, type zero, type one, type two, type three, ये सब वैरायटी आप, आप पार्ट की बेसिक सी बात कर सकते हो। तो ना आपको इंट्रोडक्शन बहुत अच्छा पता होना चाहिए पोलार प्लॉट का, आपको किसी भी टाइप का पोलार प्लॉट बनाते आना चाहिए, किसी भी टाइप का, और ये तुरंत खत्म हो जाएगा। Polar plot of any higher order system, type one, type two, type three, बहुत आसान सी बात है, सिर्फ जीरो और इनफाइनाइट पुट करना होता है। मैं जो सबसे ज्यादा जो, अ, जिस पॉइंट पे जो सबसे ज्यादा फोकस करता हूं, जो मेरे लिए इंपॉर्टेंट है पूरे कंट्रोल सिस्टम का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो मेरे लिए वो है रिलेटिव स्टेबिलिटी पैरामीटर। मतलब इससे इंपॉर्टेंट मैं पूरे कंट्रोल सिस्टम में कुछ नहीं मानता हूं। रिलेटिव स्टेबिलिटी पैरामीटर मतलब आपको बहुत ही गुड स्टाइल पता हो, ओमेगा पीसी, ओमेगा जीसी का, गेन मार्जिन का और फेस मार्जिन का। ये, ये तो यार एक स्टूडेंट को जबरदस्त पढ़ना चाहिए, जबरदस्त स्टडी करना चाहिए। इसलिए मैं रिलेटिव स्टेबिलिटी पैरामीटर देखो कितने सारे पार्ट में पढ़ाता हूं, ये देखो कितने सारे पार्ट में पढ़ाया। और आपको एक मस्त बताऊं, इस पार्ट में मैं पढ़ाया हूंगा omega PC, relative stability parameter, पता है पक्का पार्ट वन में। पार्ट टू में मैं पढ़ाया हूंगा गेन मार्जिन, पार्ट थ्री में पढ़ाया हूंगा ओमेगा जीसी और पार्ट फोर में पढ़ाऊंगा मैं फेस मार्जिन। मतलब ये मेरा स्टाइल है, लेकिन ठीक है। अब ये चार पैरामीटर, चार पैरामीटर में जबरदस्त आप एफर्ट लगा लो, कोई भी क्वेश्चन का आपको कुछ चीजें निकालते आना चाहिए बस। Omega PC, omega GC, omega PC पहले अकर्स होता है तो क्या होता है, दोनों साथ में अकर्स होते हैं तो क्या होता है, ओमेगा जीसी पहले अकर्स होता है तो क्या होता है, स्टेबिलिटी का पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, बहुत बेहतरीन बातें, ये आपको क्लियर होना चाहिए। एक गुड एग्जांपल आपके पास लिया रिलेटिव स्टेबिलिटी पैरामीटर का, तो ऐसे करके आप फोर टू फाइव क्वेश्चन ना रिलेटिव स्टेबिलिटी पैरामीटर पे सॉल्व कर लो, फोर टू फाइव क्वेश्चन फोर टू फाइव क्वेश्चन आप रिलेटिव स्टेबिलिटी पैरामीटर पे सॉल्व कर लो, मजा आ जाएगा, बता रहा हूं मजा आ जाएगा आपको, मजा आ जाएगा, आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो मैं बोलूंगा कि पोलार प्लॉट आपको एक छोटा सा पोलार प्लॉट तो आपको बनाते आना चाहिए किसी भी टाइप का, टाइप जीरो, टाइप वन, टाइप टू, अरे जीरो इन्फाइनाइट पुट करके सिर्फ घुमाना तो रहता है एंटी क्लॉकवाइज में, यकीन मानिए, जब तक कि कोऑर्डिनेट चेंज ना हो। अगर कोई फर्स्ट कोऑर्डिनेट में हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये कुछ कुछ मैं एक्स्ट्रा बातें करता हूं कि मैं ग्राफिकल थोड़ा सा डिस्कशन कर लेता हूं कि आपको ना एक अच्छे वे में क्या पता होना चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि यार gain margin by using root locus क्या होता है। ये आज की डेट में एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, तो आपको सच में पता होना चाहिए कि गेन मार्जिन क्या आप रूट लोकस से फाइंड आउट कर सकते हो, ये आपको पता हो। गुड कंसेप्ट आप क्रिटिकल पॉइंट पता हो कि यार minus one plus J zero का गुड कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, अच्छा रोल प्ले करता है आपके रिलेटिव स्टेबिलिटी के साथ साथ। Graphical calculation of phase margin is very very good. Question based on the relative stability parameter में बोला ही हूं। आपको लगता है कि सर ट्रांसपोर्टेशन डिले सिस्टम का मैं पोलर प्लॉट बनाऊं कि ना बनाऊं, तो आप पोलर प्लॉट मत बनाओ, लेकिन ट्रांसपोर्टेशन डिले पे बेस्ड ना आप क्वेश्चन सॉल्व कर लो एक या दो ट्रांसपोर्टेशन डिले पे। पोलर प्लॉट अगर आप नहीं बना रहे, पोलर प्लॉट नहीं बना रहे, लेकिन क्वेश्चन सॉल्व कर देते। इस ट्रांसपोर्टेशन डिले का आप ओमेगा पीसी बता सकते हो, ओमेगा जीसी बता सकते हो, जीएम बता सकते हो, पीएम बता सकते हो, बस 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 इसमें तो अपन जीत जाएंगे, इतने में तो अपना हो जाएगा। पोलर प्लॉट में सबसे टफ चीजें क्या होती है, जब ना जीरोस आते हैं ऊपर और कोऑर्डिनेट चेंज होता है। पोलर प्लॉट में तीन बातें होती है, एक एकदम आसान बातें, एकदम आसान। पोलर प्लॉट में सिर्फ पोल्स का होना और साइन का चेंज ना होना, it's the simplest thing. Polar plot में पोल्स का होना लेकिन साइन का चेंज होना, उसके लिए एंगल गुड आइडिया होना चाहिए, ये मॉडरेट। टफ पोलर प्लॉट में साइन का चेंज होना, ऊपर से जीरोस का आना, जीरोस का इन्वॉल्वमेंट अगर है तो फिर बेहतरीन कंसेप्ट की जरूरत पड़ती है अगर जीरोस इन्वॉल्व है तो। और ऐसा भी नहीं कि पिछले बीस सालों में जीरोस पे बेस बहुत सारा पोलर प्लॉट में है, नहीं, पा-, दस परसेंट, पा-, दस भी ज्यादा ही बोलूंगा, सेवन परसेंट के आसपास ही जीरोस को इन्वॉल्व किए, लेकिन जीरोस को हैंडल करना फिर मजेदार होता है आपका। लेकिन फिर भी ऐसा नहीं कि जीरोस डाल डाल के पचास परसेंट पूछ लिए, सात परसेंट, सेवन ओनली। तो जो गजब के कंसेप्ट है कंट्रोल सिस्टम में, उनका परसेंटेज बहुत ज्यादा नहीं रहा है। जो गजब के कंसेप्ट, कोऑर्डिनेट का चेंज ना होना, उसी का परसेंटेज लगभग अस्सी परसेंट, अस्सी परसेंट रहा है लगभग कोऑर्डिनेट का चेंज ना होना और सिर्फ पोल्स का होना, तो अस्सी परसेंट तो आसान रहा है कैलकुलेशन हमेशा से।
ठीक है, ध्यान रखिएगा। इसलिए सब गुड कंसेप्ट लिखे हुए, क्योंकि मैं जीरोस लगाऊंगा, कोऑर्डिनेट चेंज करूंगा, तो कुछ कोई स्पेशल बात है। तो अगर आप बहुत ही अच्छे से ना क्रिटिकल पॉइंट पे फोकस कर लिए और रिलेटिव स्टेबिलिटी पैरामीटर पे फोकस कर दियो, पोलर प्लॉट बेसिक आपको बनाते आता है, हो गया आपका काम, हो गया, फिर तो गुड बात है। ठीक है, ये नाइक्विस्ट प्लॉट का इंट्रोडक्शन है, इंट्रोडक्शन ऑफ नाइक्विस्ट प्लॉट। मैं आपको स्टोरी ऑफ नाइक्विस्ट प्लॉट है जिसको मैं एक घंटे तक बात करता हूं। आप यूट्यूब में देखोगे स्टोरी ऑफ नाइक्विस्ट प्लॉट है, उसको बहुत फास्ट मोड में देख सकते हो। और आपको नाइक्विस्ट प्लॉट की स्टोरी नहीं जाना है तो आप सीधे ना नाइक्विस्ट कंटूर को देखो, आप सिर्फ नाइक्विस्ट कंटूर को देखो और सिर्फ क्वेश्चन आप अप्लाई करो। ये सिर्फ आपने क्या करो बता, आपके पास सिर्फ नाइक्विस्ट कंटूर को बस सिर्फ नाइक्विस्ट कंटूर को सिर्फ जान लो कि नाइक्विस्ट कंटूर क्या होता है। नाइक्विस्ट कंटूर एक अलग चीज होता है और नाइक्विस्ट प्लॉट एक अलग चीज होता है। तो नाइक्विस्ट कंटूर और नाइक्विस्ट प्लॉट दोनों में कॉमन चीज है कि दोनों ही क्लोज है, लेकिन Nyquist plot is different, Nyquist contour is different. फिर ना सिर्फ क्वेश्चन लगाओ, मैं, मैं बोलता हूं इस चैप्टर में ना सिर्फ क्वेश्चन लगाओ, आप तीन चार क्वेश्चन पे अप्लाई कर लो कि भैया नाइक्विस्ट प्लॉट में क्या-क्या पूछा जाता है, नाइक्विस्ट प्लॉट में क्या-क्या पूछा गया है पिछले दस साल में, किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। और एक आधी बार स्पेशल बातें अगर आई भी है तो आप एक आधी बार की बातों को इग्नोर कर सकते हो, नहीं तो फिर आपको डेप्थ में जाना पड़ेगा जितना मैं पढ़ाता हूं। लेकिन आपको लगता है कि सर पचानवे परसेंट क्या पढ़ना है, तो मैं बोलूंगा पचानवे परसेंट पांच छह क्वेश्चन में आप अप्लाई कर लो, नाइक्विस्ट कंटूर और नाइक्विस्ट प्लॉट को जान लो बस। सिर्फ किसको जानना है, ज्यादा स्टोरी में मत जाओ, टाइम नहीं है आपके पास। नाइक्विस्ट कंटूर ये होता है सर, ये क्लोज सिस्टम है, चार रीजन होते हैं, polar plot, mirror image, zero frequency line, infinite frequency line. वो चार क्वेश्चन में लगा लो कि सर क्या पूछा जाता है, लगभग पचानवे परसेंट ये पूछा जाता है। तो फिर नाइक्विस्ट प्लॉट बहुत कम समय में आपका कवर हो सकता है, बहुत ही कम समय में। और अगर आप ना थोड़ा सा गुड स्टाइल से नाइक्विस्ट प्लॉट पढ़ोगे मेरी स्टाइल से, तो मैं आपको मिस्टर राउत जो गॉड मैं जिनको नाम दिया हूं, मतलब मैं नाम देने वाला कौन होता हूं, लेकिन मैं, अ, नॉर्मली उस तरीके से लाइक करता हूं कि गॉड ऑफ कंट्रोल सिस्टम बोलता हूं। तो आप ना मिस्टर राउत को हमेशा रखे रहिए, चाहे कुछ भी पढ़ रहे हो, क्योंकि मिस्टर राउत हर जगह रोल प्ले कर देंगे, पता नहीं चलता बस। ठीक है, ये उसके बाद कई लोगों को बोडे प्लॉट टफ लगता है, डोंट नो कि बोडे प्लॉट लोगों को टफ क्यों लगता है। लोगों को मेरे को लगता है इंट्रोडक्शन नहीं पता बोडे प्लॉट का। बोडे प्लॉट सेमी लॉग पेपर बनाते, बनाते हैं, लेकिन आपको थोड़ी बनाना, आप तो ऑब्जेक्टिव पेपर दे रहे हैं। तो मेरे को लगता है कि बोडे प्लॉट में बस लो फ्रीक्वेंसी रीजन का गुड आइडिया है, जहां पे हम कॉर्नर फ्रीक्वेंसी की बात करते हो, डीसी गेन की बात करते हैं। तो good concept of DC gain, good concept of DC gain, अगर मैं बोडे प्लॉट की बात करूं ना, हाँ, गुड कंसेप्ट ऑफ ये बोडे प्लॉट की बात कर रहा हूं, Good concept of corner frequency, good concept of slope. कुछ टफ नहीं है यार सच में। Good concept of DC gain, good concept of DC gain, बस ये तीन बातों पे फोकस करो आप। सर पता नहीं समझ नहीं आता, अरे यार तो मेरा पढ़ लो ना यार यूट्यूब से, समझ नहीं आता है तो मेरा तो है ना, मतलब आप देखो ना प्लेलिस्ट बना दिया हूँ, किसी को प्रॉब्लम है, फाइनेंशियली दिक्कत है, आपके लिए हूँ ना मैं अवेलेबल। ये, ये तीन बातों पे ध्यान दो आप, और कम से कम four to five question solve कर लो, मेरे ही four to five question solve कर लो, four to five question with three concept, corner frequency, slope का गुड कंसेप्ट और डीसी गेन, बस हो गया बिल्कुल। और आपको जो क्वेश्चन आता है वो रिकवरी आता है, बोडे प्लॉट बना होगा और आपको बताना रहता है ट्रांसफर फंक्शन क्या होगा, तो फोर टू फाइव क्वेश्चन आप सॉल्व कर लो, जितना मैं बोलूँगा बस उतनी ही बात है। बोडे प्लॉट सबसे कम समय में खत्म हो जाएगा, बहुत मजेदार भी है ये, हेनरिक बोडे मस्त कंसेप्ट दिए, इसलिए तो नाम पड़ा यार। एक ऐसे प्लॉट का नाम अगर हम किसी को असाइन कर रहे हैं कि मिस्टर जो बोडे थे हेनरिक बोडे, तो हम उनको नाम दे रहे हैं, इसका मतलब है कि कितना अच्छा कंसेप्ट लेके आए थे, तो ठीक है ये। तो रिकवरी आप ट्रांसफर फंक्शन पे बस फोकस करना। कभी कभी कैलकुलेशन ऑफ एरर कोफिशिएंट पे बातें हो जाती है, थोड़ा सा आपके पास एरर कोफिशिएंट की बातें हो जाती है, बहुत ज्यादा आपके पास है नहीं, लेकिन फिर भी एरर कोफिशिएंट पे बातें हो जाती है। तो एरर कोफिशिएंट पे कभी अगर बातें हो रही है तो बहुत ही आसान सी बातें होती है कि सर बोडे प्लॉट में एरर कोफिशिएंट फाइंड आउट करना, कर लो यार, ज्यादा टाइम टेकिंग नहीं है, सिर्फ सोलह मिनट में मैं किसी को कवर करवा देता हूँ, सिर्फ सोलह मिनट में। देखो ना टाइम लिखा हुआ है। और sir relative stability parameter, relative stability parameter from the Bode plot अगर पढ़ना है आपके पास तो सिर्फ अठारह मिनट में करवा दिया, तो ये भी आपके पास है, omega PC, omega GC, GM PM. अगर आपको बोडे प्लॉट से बताना है बता दो यार, ये तो अठारह मिनट और सोलह मिनट में कवर कर दिया। हाँ, एसिम्प्टोटिक बोडे फेस प्लॉट छोड़ सकते हो जब तक कि आप एक, आप थोड़े से इंटेलिजेंट टाइप के स्टूडेंट ना हो। एसिम्प्टोटिक बोडे फेस प्लॉट ये भी यूट्यूब में अवेलेबल है, बरसों पहले मैं दिया था, but asymptotic Bode phase plot आप अवॉइड कर सकते हो क्योंकि आज तक ही दो बार पूछा गया है। ऐसा नहीं कि नहीं आ सकता, ऐसा नहीं है, हवाओं का रुख तो कभी भी चेंज हो सकता है, लेकिन ऐसे तो हवाओं का रुख के अकॉर्डिंग हम पढ़ते रहेंगे तो फिर आपको एक साल की जरूरत थी, समय जा चुका है, आपके पास दो महीने स्मार्ट स्टडी करना है। अब आप दो महीने में सोचोगे जी सर मैं बारह साल के बराबर पढ़ लूं, नहीं भाई, दो महीने में दो महीने के बराबर ही पढ़ा जा सकता है, तो इसको आप छोड़ सकते हो। Frequency response of second order system मुश्किल से तीन घंटे का टॉपिक है, आप पढ़ लो, इसमें क्या क्या होता है। सर इसमें हम पढ़ लेते, क्या पढ़ लोगे इसमें, एमआर पढ़ लो, ओमेगा आर पढ़ो। ये थ्री डी बैंडविड्थ कितना बड़ा फॉर्मूला होता है, थ्री डी बैंडविड्थ अगर आप देखोगे तो omega B equal to omega under root one minus two zeta square plus under root four zeta raise power four minus four zeta square plus two, इतना बड़ा फॉर्मूला फंक्शन ऑफ जीटा, समझ लो इतना बड़ा फॉर्मूला जीटा का, कंट्रोल सिस्टम में इससे बड़ा फॉर्मूला नहीं होता, उसको अवॉइड कर सकते हो, कौन याद करेगा। एम आर और ओमेगा आर अगर आता है तो आएगा, नहीं तो नहीं आएगा, बस दो ही चीज, रेजोनेंट पीक और रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी, नथिंग एल्स, बस इतने दो पे दो से तीन घंटा बस आपको स्पेंड करना है। थ्री डी बी बैंडविड्थ छोड़ देना इसमें, इतना बड़ा फॉर्मूला जो मैं आपको बताया ना, मैं कि फॉर्मूला बताया ना कि omega B equal to omega N under root one minus two zeta square plus again under root four zeta raise power four minus four zeta square plus two. अब इतना फॉर्मूला थोड़ी याद रखोगे यार आप, तो एम आर और ओमेगा आर बस, बस बाकी सब चीज छोड़ सकते हो इस चैप्टर में, जरूरत नहीं है। तो सर आप इतना सारा क्यों पढ़ा? अरे मैं तो पूरी चीजें कवर करूँगा ना यार, मैं तो मतलब कोई भी ऑप्शन क्यों छोड़ूँगा। ये तो मेरा वैसे भी रिकॉर्डेड वीडियो है ना, जो पेन ड्राइव वाले पढ़ते, जी ड्राइव वाले पढ़ते या वीओडी या टैबलेट वाले लोग, मैं तो पूरी चीजों को कवर करता हूँ। मेरे को पसंद है अपनी चीजें, मैं अपनी चीजों को बहुत लाइक करता हूँ, अपनी चीजों को बहुत ज्यादा पसंद करता हूँ। अगर मैं अपनी चीजों को पसंद नहीं करूँगा तो कैसे होगा। अब आपके पास एक टॉपिक आ जाता है, क्या? स्टेट स्पेस एनालिसिस। इसमें ना आप अपना जबरदस्त एफर्ट लगा दो इंट्रोडक्शन में। देखो इंट्रोडक्शन को इतना बड़ा नहीं देता, लेकिन मैं इंट्रोडक्शन बहुत बड़ा देता हूँ। ये 42 मिनट्स का इंट्रोडक्शन ही है सिर्फ स्टेट स्पेस का। ये, ये मेरा अच्छा पार्ट है। मेरे इंट्रोडक्शन को सुनना चाहिए किसी को, क्या क्या होता है करके, ए मैट्रिक्स क्या होता है, बी मैट्रिक्स क्या होता है, सी मैट्रिक्स क्या होता है, डी मैट्रिक्स क्या होता है, इसको अच्छे से सुनना चाहिए। और कुछ एग्जाम्पल स्टेट वेरिएबल पे बेस देखना चाहिए कि कैसे एग्जाम्पल स्टेट वेरिएबल पे होते हैं, क्योंकि ये टॉपिक थोड़ा सा डिफरेंट है, ये टॉपिक थोड़ा सा डिफरेंट है, आसान है क्योंकि मैट्रिक्स है, मैट्रिक्स मैट्रिक्स मैट्रिक्स। इस टॉपिक को आप ना लीनियर एल्जेब्रा के साथ भी पढ़ सकते हो। किसके साथ सर? लीनियर एल्जेब्रा। मैथ्स में पढ़ते हो ना आप, लीनियर एल्जेब्रा पढ़ते हो आप, लीनियर एल्जेब्रा तो मैट्रिक्स के साथ पढ़ सकते हो। क्यों? क्योंकि रिकवरी आप ट्रांसफर फंक्शन निकालोगे, सब एडजॉइंट इनवर्स सबकी बातें होते रहेगी। तो रिकवरी ऑफ transfer function is very simple. State variable representation पे बेस्ड आपके पास कुछ एग्जांपल है, उस पे बेस्ड बातें हो सकती है। इस चैप्टर में थोड़ा सा सबसे ज्यादा समय दोगे कंपेयर टू ऑल चैप्टर। मैं बोलूँगा कि सर पूरे कंट्रोल सिस्टम में आप सर कहां चाहते हो कि हम सबसे ज्यादा समय दें? मैं चाहता हूं स्टेट स्पेस में सबसे ज्यादा समय दो आप, सबसे ज्यादा समय। मैट्रिक्स है, इजी है, कुछ चीजें बहुत इजी और कुछ चीजें आपको कनेक्ट नहीं कर पाएँगे। गुड कंसेप्ट ऑफ स्टेट वेरिएबल रिप्रेजेंटेशन लिखा हूं। सॉल्यूशन बड़ा इंपॉर्टेंट होता है कि अगर स्टेट स्पेस पढ़ रहे हो, ये भी टॉपिक बहुत बड़ा है एक्चुअली, तो solution of state space equation जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सॉल्यूशन, ये सॉल्यूशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ये गुड कंसेप्ट मैं दे दिया। Concept of controllability and observability इसलिए इंपॉर्टेंट है कि एमसीक्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है ये। एमसीक्यू चार पॉसिबिलिटी है, या तो कंट्रोलेबल होगा, ऑब्जर्वेबल होगा, या दोनों होगा, या तो दोनों नहीं होगा, या तो एक होगा, तो चार पॉसिबिलिटी है, इसलिए गुड है।
तो मेरे को लगता है कि बहुत ज्यादा और डिकम्पोजिशन में ना जाऊँ, अगर आप नहीं चाहते कि पैरेलल डिकम्पोजिशन आपको पता हो, डायरेक्ट डिकम्पोजिशन पता हो, बट फिर भी मैं बोलूँगा कि डिकम्पोजिशन में आपको ना डायरेक्ट डिकम्पोजिशन का गुड आइडिया होना चाहिए। अगर आप मैं से पूछोगे तो आईआईटी के प्रोफेसर आपसे बहुत एक्सपेक्ट नहीं करते कई बार, तो डायरेक्ट डिकम्पोजिशन के बारे में आपको पता होना चाहिए। डायरेक्ट डिकम्पोजिशन, इतने में आपका काम हो जाएगा। बाकी आप सब छोड़ सकते हो, पैरेलल डिकम्पोजिशन छोड़ सकते हो, कास्केड जिसको आप कैस्केड या कास्केड बोलते हो डिकम्पोजिशन छोड़ सकते हो, तो कास्केड पैरेलल छोड़ दो, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई, कोई तूफान नहीं बचेगा। डायरेक्ट डिकम्पोजिशन पे बेस बातें करना पसंद करते हैं आप, इसको कवर कर लो, सॉल्यूशन को कवर कर लो, कंट्रोलेबिलिटी एंड ऑब्जर्वेबिलिटी को कवर कर लो, एसटीएम को कवर कर लो, स्टेट ट्रांजिशन जो मैट्रिक्स है, क्योंकि एसटीएम अगर आप जब आप सॉल्यूशन को कवर करते हो तो एसटीएम तो आ ही जाता है, इसलिए प्रॉब्लम नहीं है, इसलिए प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। ये state variable representation of electrical network ना, ये मेरा थोड़ा सा देख लीजिएगा, state variable representation of electrical network थोड़ा सा गुड आइडिया होना चाहिए। अगेन आजकल इसको थोड़ा सा इंपॉर्टेंस देना चालू कर दिए कि यार state variable representation of electrical network पता होना चाहिए करके। ये इस वाले टॉपिक पे मैं अगे, अगेन मैं इसको मैं भी वैल्यू दे देता हूँ, चलो, बिकॉज अभी, अ, पिछले दो तीन साल से इस टॉपिक पे वैल्यू दी गई है। तो state variable representation of electrical network इसको थोड़ा सा अच्छे से देख लेना, कम से कम दो घंटा। अब कंपनसेटर और कंट्रोलर जो होता है, कंपनसेटर और कंट्रोलर पता आपके पास, अ, आप देख रहे होंगे इसको मैं लाइव क्लासेस से लिया। क्यों लिया पता आपको? क्योंकि मैं ना कंपनसेटर और कंट्रोलर लाइव क्लासेस में और एकदम जबरदस्त एफर्ट करके पढ़ाया, तो मैं अपने रिकॉर्डेड को रिप्लेस कर दिया इससे, क्योंकि बहुत ही बेहतरीन टाइप से मैं स्टडी इस पर किया। तो lag compensator, lead compensator, introduction बहुत ही अच्छा पता होना चाहिए, दोनों में डिफरेंस पता होना चाहिए कि लैग क्या होता है, लीड क्या होता है, उनका स्ट्रक्चर क्या होता है। तो ये लैग लीड, लीड लैग एकदम बहुत ही अच्छे टाइप से आपको पता होना चाहिए। दिस वन, ये चार टाइप के कंपनसेटर हैं, एक लैग है, एक लीड है, एक लैग लीड है और एक लीड लैग है। तो देखो एमसीक्यू में इससे अच्छा और क्या हो सकता है यार, चार ही टाइप के कंट्रोलर, चार ही टाइप के कंपनसेटर होते हैं। एक पोल जीरो डायग्राम में दे दूँ और बोलूं बताओ कौन सा कंपनसे-, कौन सा कंपनसेटर है, तो गुड क्वेश्चन नहीं हो गया। या मैं बोलूं कि यार लीड कंपनसेटर का बताओ इस चार फिगर में से कौन सा पोल जीरो डायग्राम होगा। एक बोर्डे प्लॉट दे दूँ, बताओ ये लैग है कि लीड है कि लैग लीड है कि लीड लैग है, तो कुछ भी बातें कर सकता हूँ मैं। एमसीक्यू क्वेश्चन, गुड क्वेश्चन, इसमें टाइम नहीं लगता, थोड़ा सा स्मार्टली पढ़ना पड़ेगा, इसमें टाइम बहुत ज्यादा दीजिएगा नहीं, थोड़ा स्मार्टली स्टडी कीजिएगा कंपनसेटर वाले पार्ट। और मैं तो बोलूँगा कि अगर आपको लगता है कि सर हम इसमें टाइम नहीं देना चाहते तो ओनली यूट्यूब, मेरा सिर्फ यूट्यूब के सिवा कुछ मत देखना, ओनली यूट्यूब, उसके सिवा सब छोड़ दो।
कंट्रोलर और कंपनसेटर सब छोड़ दो बोल रहा हूं मैं, उसके सिवा फिर कंट्रोलर होता है, मैं कंट्रोलर को भी बहुत अच्छे से कवर करता हूं मजेदार वे में, ठीक है। चाहे फिर वो आपका प्रोपोर्शनल कंट्रोलर हो, मैं थोड़ा सा गुड डिटेलिंग करता हूं कि यार प्रोपोर्शनल कंट्रोलर क्या होता है, डेरिवेटिव क्या होता है, इंटीग्रल क्या होता है। फिर पीडी लेता हूं मैं, पीडी बड़ा इंटरेस्टिंग है। फिर पीआई और पीआईडी है, तीन चीजों पे बहुत फोकस करता हूं कि देखो पीआईडी का गुड आइडिया होना चाहिए, पीआई का गुड आइडिया होना चाहिए, और पीडीआर एडिशन ऑफ जीरो। अगर मैं से कोई बोले कि सबसे ज्यादा स्टार मारो ना सर आप, तो मैं पीडी पे मार दूंगा, पीडी पे, क्योंकि एडिशन ऑफ जीरो भी यही होता है, ठीक है। एक और मैं दिया हूं कंपनसेटर कंट्रोलर, लेकिन वो वाला जो है लाइव क्लासेस का और ये वाला मेरा रिकॉर्डेड है, तो जस्ट नीचे का नहीं बता रहा हूं, यहाँ पे खत्म होता है। तो ये आप ओनली यूट्यूब से पढ़ना, कंट्रोलर कंपनसेटर मेरे यूट्यूब लेक्चर जो है प्लेलिस्ट, बस उसी से पढ़ो। अगर आपको लगता है कि सर मैं बहुत कम पढ़ना चाहता हूं, बस इसी को, इसी को देख लो। और उसमें भी कंट्रोलर में पीडी, पीआई और पीआईडी, इसके अराउंड में चीजें घूमेगी, और कंपनसेटर में चार चीजें के बारे में गुड गुड आइडिया होना चाहिए। ये ओवरऑल कंक्लूजन ऑफ कंट्रोल सिस्टम। तो सबसे ज्यादा टाइम सर स्टेट स्पेस में दे देना आप, सेकंड रूट लोकस में, थर्ड, थर्ड फिर ऐसा कुछ है नहीं, ठीक है, फिर तो हो जाएगा। तो आप कमेंट सेक्शन में बताना कि क्या आपको जो मैं एक्सप्लेन किया आपको कितना अच्छा लगा, क्या आप चाहते हो कि मैं ऐसा एक्सप्लेन पावर इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए कर दूं, ऐसा एक्सप्लेन मैं एनालॉग सर्किट के लिए कर दूं, ऐसा एक्सप्लेनेशन मैं नेटवर्क के लिए कर दूं। क्या आप ऐसा चाहते हो कि नेटवर्क, एनालॉग या पावर इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए भी सर आप ऐसा बता दो? तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा ये वीडियो कैसा लगा। जस्ट मेरे को लगा कि मैं आपको कंट्रोल सिस्टम कम समय में ये पढ़ना बता दूं कि यार इन इन टॉपिक पे फोकस करो, यस यकीनन आपके अच्छे करने के चांसेस बढ़ जाएंगे, बाकी सब थोड़ा सा स्मार्टली हैंडल करना, ठीक है। तो चलो देख रहे हो आपके पास रात का 1:30 हो रहा है, आप देख रहे होंगे 1:30 हो रहा है, देख रहे हो आपको 1:30, ये देखो। तो मेरे को लगा क्या कि मैं कर देता हूं रिकॉर्ड आपके लिए, सुबह मेरी क्लास है। <laughs> तो ठीक है, आप बताइएगा आपको कैसा लगा, तो उसके अकॉर्डिंग फिर मैं और भी सब्जेक्ट कर दूंगा, ठीक है। चलो okay, thank you very much, thank you.